Hi everyone, welcome to JR Talks YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. जी हाँ दोस्तों, अगेन आपका स्वागत है। और जैसा कि आप जानते हैं एग्जाम का माहौल चल रहा है, यानी सभी बच्चे अभी दौड़ में लगे हुए हैं कि किस प्रकार हम लोग फटाफट से एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर ले ताकि हमारे अच्छे से अच्छे मार्क्स हमारे आने वाले बोर्ड एग्जाम में या फिर कोई बच्चों का फाइनल एग्जाम्स होगा उसमें आ जाए। ठीक है, तो ये जो वीडियो है ये बहुत कॉमन वीडियो है, हर एक के लिए बना रहा हूं, लेकिन स्पेशली टारगेट हमेशा हम करते हैं हमारे बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि उनका बोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट होता है as compare to final exams of other student. लेकिन देखो फाइनल एग्जाम तो फाइनल एग्जाम ही होता है, तो सभी स्टूडेंट्स इक्वल होते हैं। और इसीलिए मैं एक कॉमन वीडियो बना रहा हूं जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आखिरी में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जरूर करनी होती है, जो कि है दोस्तों रिवीजन। तो ये रिवीजन आपको अगर फास्ट तरीके से करना है, क्या वो तरीका हो सकता है और किन किन बातों का आपको ख्याल रखना चाहिए रिवीजन करते समय, ताकि आपका रिवीजन और अच्छी तरीके से हो पाए और जिससे आपका प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ जाए। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे। नंबर वन पॉइंट is that कि कभी भी जब आप प्रिपेयर करने बैठोगे तो हमेशा एक चीज कोशिश करना कि देखो, हम हमेशा से जब रिवीजन करते हैं ना तो दो टाइप का रिवीजन होता है। एक होता है जब आप नॉर्मली बहुत दिन बाकी जब होते हैं, जैसे कि समझ लो चार दिन बाकी है, पांच दिन बाकी एग्जाम के लिए, तो आप नॉर्मल तौर पे प्रिपेयर कर रहे हो। लेकिन एक रिवीजन ऐसा रिवीजन होता है कि आज आप रिवीजन कर रहे हो और कल या फिर परसों आपका एग्जाम है, मतलब कंसीडर आपको करके चलना है। ये वीडियो तो आपको बहुत पहले ही मिल रहा होगा आपके एग्जाम से, लेकिन मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि लेट सपोज आप ऐसा सोचो कि आपका जो फाइनल एग्जाम है वो सिर्फ एक या दो दिन बचा है। अब हर एग्जाम के बीच में एक या दो दिन छुट्टी होती है नॉर्मल तौर पे, खासकर बोर्ड वाले को तो होती है। जो फाइनल एग्जाम नॉर्मल सातवीं आठवीं नौवीं या फिर ग्यारहवीं के बच्चे होते हैं उनको नहीं भी होती है, लेकिन मान के चलो एक दिन तो नॉर्मल छुट्टी होती है। तो अगर आपके पास सिर्फ एक दिन टाइम है तो ये एक दिन में आपको पढ़ना तो होता नहीं है, क्योंकि आप कोई नया चीज याद करने को रिस्क नहीं ले सकते, आपको बस रिवाइज करना होता है। तो कंसीडर करके चलो कि आपका लास्ट डे चल रहा है और एक या दो दिन ही सिर्फ बचा है आपके एग्जाम से, तो वो एक या दो दिन में आपको क्या करना होता है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना होता है। करेक्ट है। अब वो रिवीजन कैसे कर सकते हैं, क्योंकि देखो हो सकता है अगर आप एक दसवीं या फिर बारहवीं के बोर्ड वाले बच्चे हो तो आपको पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ना है। समझ लो, मान लो अगले दो दिन के बाद आपका साइंस वन का पेपर है, दस चैप्टर पढ़ना है साइंस वन में। आज है समझ लो मंगलवार का दिन है, मान लो ऐसा कि आज मंगलवार है, बुधवार और गुरुवार, मतलब मंगलवार का दिन आपके पास है, बुधवार आपके और गुरुवार को आपका पेपर है, मतलब अगले दो दिन में आपका पेपर आ गया। अब आपका आज का दिन आपके पास है और कल का दिन है, मतलब ये दो दिन में आपको दस चैप्टर को पूरा रिवाइज करना है, मतलब एक दिन में तो आपको पांच चैप्टर रिवाइज करने पड़ेंगे। तो रिवाइज में कैसे करूं? देखो रिवीजन का एक मेथड होता है। रिवीजन का मतलब होता है दोहराना, हिंदी में उसको बोलते हैं दोहराना। दोहराना मतलब जो चीज बोला गया उसको वापस से एक बार बोल दो। जैसे मैंने बोला India is my country, all Indians are my brothers and sister, वैसे एक को छोड़ के <laughs> ठीक है, चलो जोक मार दिया। हम लोग ऐसे बचपन में ना जब स्कूल में प्लेज लेते थे, ऑल इंडियन सर मैं ब्रदर, तो पीछे से आवाज आती थी हाँ एक को छोड़ के मैडम। <laughs> तो ऐसा ना वो हम लोग जोक करते थे। चलो यार जोक निकल गया मुझसे, कोई बात नहीं, इसको मैं कट नहीं करूंगा, इसको मैं वीडियो में ही रहने दूंगा, जाने दो, ठीक है चलो। हाँ तो मैं आ, क्या बोल रहा था, कि देखो अभी समझ लो कि आप कोई भी चीज को जब वापस से रिपीट करते हो that is nothing but the दोहराना, एंड दोहराना का मतलब होता है रिवीजन। तो आप क्या कर सकते हो, सबसे पहले समझ लो आज आपको पता है कि मेरे को आज रिवीजन करना है और कल रिवीजन करना है, तो आप जो अपने दिन की शुरुआत करोगे वो एकदम जल्दी करोगे ताकि आपके पास एक्स्ट्रा टाइम मिल जाए। मान लो 24 घंटे टाइम है, 8 घंटा सो के उठ रहे हो, लेकिन आपको इस प्रकार अपना प्रोडक्टिविटी बढ़ाना है कि वो जो टाइम 24 घंटा है उसको मैं कैसे इंक्रीज कर सकूँ। आप अपना स्लीपिंग आवर्स कट कर सकते हो। स्लीपिंग our मतलब जहाँ 8 घंटा सो रहे हो वहाँ 6 घंटा सो। तो इससे होगा क्या, सबसे पहले स्टार्ट अर्ली, जितना हो सके जल्दी उठो। मॉर्निंग में मैं जब था स्टूडेंट, जब मेरा एक दो दिन के बाद एग्जाम होते थे तो मैं 3 बजे, 4 बजे, 5 बजे के आसपास उठता था। नॉर्मल देखा जाए तो मेरा ओरिजिनल टाइमिंग साढ़े तीन चार था, साढ़े तीन चार बजे मैं उठता था। मैं कुछ बच्चों को 3 बजे भी बोलता हूँ, तो power of 3 A M video भी बनाया हुआ है इसी चैनल के ऊपर, आपको देखने मिल जाएगा। यानी कि ये जो टाइमिंग होते हैं ना सुबह वाले, ये इतने इफेक्टिव होते हैं, एक शांति दिमाग, जस्ट उठे हो, थोड़ा नींद आएगी, मुँह धो लेना, कुछ पानी पी लेना यार, हो सकता है कॉफी अगर मिल जाए तो और मजा आ जाए, कैफीन होता है, नींद अपने आप भाग जाएगी, ठीक है। तो ये जो चीजें होती है ना, जब आप मॉर्निंग में उठ रहे हो तो आसपास कोई नहीं है, सब सोए हैं, पूरी दुनिया सो रही है, आप उठ रहे हो, आप जग रहे हो, आप पढ़ रहे हो। साइंस वन पहला चैप्टर क्या है, लाइफ प्रोसेसेस, अरे ठीक है यार, हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन है, लाइफ प्रोसेस है, अच्छा ये है क्या, कितना अच्छा लग रहा है रीड करने में। जब आप रीड करने लगोगे ना उसको, जब आप कोई क्वेश्चन को पढ़ा है आपने कि यार लमार्किज्म मतलब क्या होता है, कि यार ये पढ़ रहे हो, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो ये आपको ना माइंड एकदम ना क्रिएटिविटी बन जाएगा उस टाइम पे। तो जो आंसर को आपको लर्न करने में समझ लो आधा घंटा लगता था, वो आंसर आपने याद तो किया है, लेकिन उसको दोहराने में यानी रिवाइज करने में 1 या 2 मिनट लगेगा। मतलब सोचो आप 1 घंटे के अंदर आप चाहो, ये जो 3 4 5 घंटे का जो स्लॉट है, 3 से 4 5, अ, टाइमिंग का जो स्लॉट है ना, इसमें अगर 2 घंटा भी आप मॉर्निंग में पढ़ लोगे तो आप एक चैप्टर कवर कर सकते हो, पूरा का पूरा एक चैप्टर ना ये एक डेढ़ दो घंटे में कंप्लीट कर सकते हो। और जब 5-6 बज जाएँगे तो ये तो आपका नॉर्मल टाइमिंग था, तो मतलब सोचो कि जब 6 बज रहे होंगे तो हो सकता है आपने अगर पहले उठा होगा तो आपका 2 चैप्टर रिवाइज करके हो गया, मतलब बाकी दोस्त लोग उठ रहे होंगे सो के, यार आ अंगड़ाई लेके उठ रहे होंगे, और आप बोलोगे देख मैंने 2 चैप्टर रिवाइज भी कर लिया। ऑटोमेटिकली आप जो है ऑटोमेटिकली उनसे 2 चैप्टर आगे निकल गए। तो इस प्रकार का रिवीजन करना है अर्ली स्टार्ट से। दूसरा, ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए कि आप क्या रिवाइज करने वाले हो। बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता है, बैठते हैं लेके एक दिन दो दिन बाकी एग्जाम के लिए, एक दिन बैठ रहे हैं, अच्छा ये पढ़ना है, ठीक है इसको टिक मार्क करो, अच्छा ये पढ़ना है इसको, ये काम अभी से करो। अगर आपके पास 10 दिन है मान लो, तो अभी से ही आपको पता होना चाहिए कि आपने क्या पढ़ा है, तो उसको टिक मार्क करो। जैसे मैं क्या करता था कि मेरे पास समझ लो एक डाइजेस्ट है, मान लो डाइजेस्ट से मैं आंसर को लर्न करता हूं, तो जो जो मेरा पढ़ के हो गया ना उसको मैं टिक मार्क करता था, जो जो मेरा पढ़ के नहीं हुआ है उसको मैं छोड़ देता था, ठीक है, उसको या फिर कुछ और अलग तरीके से मार्क करो। तो मैं ऐसा मार्क करता था, स्टार मार्क करता था कि ये मेरा पढ़ के हो गया, और जब पढ़ के हो गया है तो उसको मैं जब रिवाइज करूँगा तो रिवाइज करके जब मेरा हो जाएगा तो मैं इसको टिक मार्क कर दूँगा, मतलब स्टार और टिक मार्क। तो अगर जो स्टार और टिक मार्क हो गया, मतलब वो बेटा पढ़ के भी हो गया, रिवाइज करके भी हो गया। तो जब आप फाइनली में, जब आपका पूरा दो दिन पूरा अच्छे से रिवाइज करके हो जाएगा, जब बुक पलटोगे, पेजेस पलटोगे ना, तो हर जगह आपको स्टार मार्क और tick mark, star mark, tick mark, star mark, tick mark दिखाई दे रहा होगा, तो आपको कितना सुकून मिला होगा, अरे ये भी पढ़ लिया, अरे ये रिवाइज भी हो गया, ये पढ़ लिया, ये भी रिवाइज हो गया। तो इतना खुशी होगी ना कि यार आपने सब पढ़ लिया, सब रिवाइज भी कर लिया, लगभग एटी टू नाइंटी परसेंट तो कर ही लोगे। तो बहुत खुशी देता है, सेटिस्फैक्शन देता है, ठीक है। तो ये जरूर करना, आपको पता होना चाहिए कि क्या रिवाइज करने वाले हैं, उसके लिए आपको पहले से ही सब कुछ टिक मार्क करके रखना पड़ेगा कि ये पढ़ के रखा है मैंने, इसको ही रिवाइज करना है, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन को छूंगा भी नहीं, देखूंगा भी नहीं, इस प्रकार से चीजें करनी है। टेक फ्रिक्वेंट ब्रेक्स। अब क्या होता है, लोग लगातार रिवाइज करते रहते हैं, भाई दिमाग दुख जाएगा, इतना रिवाइज मत करो, दिमाग दुख जाएगा। एक आपका लेवल होता है, पहले उसको समझो। दो घंटा पढ़ रहे हो, डेढ़ घंटा पढ़ रहे हो, ब्रेक ले लो आधे घंटे का, फिर आराम से टीवी देखो, चिल करो, फिर ब्रेक लो। मैं तो ऐसे ही करता था बाबा, ठीक है। तो ब्रेक्स बीच में होने चाहिए अच्छे अच्छे तरीके से। And try to write रफली एंड do self test. क्या होता है रफली मतलब एक नोटबुक ले लो, आपने समझ लो कुछ आंसर को लर्न किया, अब उसको रिवाइज कर रहे हो, तो रिवाइज क्या है, हाँ न्यूटन फर्स्ट लॉ, तो उसको ना अपने हाथों से ना लिखने की कोशिश करो एकदम रफ लैंग्वेज में, भले उसको आधा सेकंड दो सेकंड लगाओ, फटाफट फटाफट लिखो, हैंडराइटिंग आपको समझ में आनी चाहिए बस, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप जब हाथ चलाओगे अपना, तो कहीं ना कहीं ब्रेन का एक कम्युनिकेशन होगा, जिसको बोलते हैं हम लोग ना रिफ्लेक्स एक्शन, तो वो वाली चीजें होगी, तो आपका एक हेल्प हो सकता है। दूसरा सेल्फ टेस्ट, बुक के ऊपर अपना हाथ रखो, कंपास बॉक्स रखो और पढ़ो अपने मन में, हाँ ये आंसर मेरे को आता है, <laughs> तो इस प्रकार से सेल्फ टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। Last but not the least, eat healthy. देखो अब रिवीजन में ईट हेल्दी कहां से आ गया, ये बहुत जरूरी चीज है, लोग इग्नोर मार देते। इग्नोर क्यों मारते हैं? क्योंकि यार जब हेल्थ का ख्याल रखोगे नहीं, हेल्थ अच्छी होगी ही नहीं, तो रिवाइज जो करना चाहिए था, सुबह उठ के पढ़ना चाहिए था, वो नहीं कर पाओगे, थके थके रहोगे, हारे हारे रहोगे, तो यार कुछ होगा नहीं। तो अच्छे तरीके से हेल्दी फूड खाना, ये एक महीना तो कुछ खाना ही मत बाहर का, ठीक है। और स्टे फिट, थोड़ा सा छोटा मोटा योगा, छोटा मोटा एक्सरसाइज कर लिया करो, ताकि बॉडी में एनर्जी का लेवल बड़ा हो सके, ठीक है। समझ में आ रहा है? तो यही था दोस्तों मेरी तरफ से टिप, बहुत ज्यादा मैं डीप में नहीं जाऊंगा, ठीक है ना, एकदम साइंटिफिक मेथड खोज के नहीं निकाल रहा हूँ, ये जो भी है वो नॉर्मल ही है, लेकिन इसको लोग इंप्लीमेंट नहीं करते। तो अगर आप ये सब चीज को इंप्लीमेंट कर लोगे तो definitely you can see some changes in your routine, और खासकर मॉर्निंग वाला तो एकदम बोलते हैं ना वाह मजा आ गया, ऐसा वाला टाइप का रहता है, ठीक है। समझ में आ गया तो जरूर से फॉलो करना और देखना अप्लाई करके कि क्या कुछ चेंजेस होता है। अगर होता होगा जरूर से कमेंट करके बताना। इसके अलावा और क्या चाहिए प्लीज कमेंट करो, आपके लिए तो हम हाजिर है हमेशा आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। तो प्लीज बता देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और पहली बार आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.